आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
कोरोना की दूसरी लहर ने 60 दिनों तक कहर बरपाया। जिंदगी और मौत से जंग में अपनों का साथ छूटा तो कई परिवारों पर दुखों का पहाड़ टूटा। अपनों के खोने के गम में चीख थम गई, लेकिन आँसू अनवरत बहते रहे। एक परिवार में तो पति के साथ बेटी और उसके बाद बेटे की सांस भी थम गई। अस्पताल से ही सीधे शमशान घाट शव पहुँचा और अंतिम संस्कार हो गया। वहीं जिन मरीजों के बगल से मौत निकल आई, उनके स्वजन की धड़कनें बढ़ी रहीं।
एक अप्रैल से कोरोना के केस तेजी से बढ़े। 30 अप्रैल तक कोरोना पीक पर पहुँच गया। एक दिन में 900 नए केस आए और 10 से 15 मौतें हुई। एंबुलेंस के सायरन को सुन लोग सहम जाते हैं। फोन घनघनाने पर किसी की मौत तो किसी की हालत गंभीर है, यही सुनने को मिलता था। वक्त बुरा था और हालात उससे भी ज्यादा खराब। अस्पताल में बेड नहीं, ऑक्सीजन की कमी, मरीजों की उखड़ती सांस कब थम जाए इसका डर। डॉक्टरों के लिए जान बचाना चुनौती और बेड और ऑक्सीजन का प्रबंध मुश्किल लक्ष्य। धीरे धीरे हालात में सुधार हुआ। मदद के लिए लोग आगे आए, खाना पहुँचता, ऑक्सीजन कंसंट्रेटर उपलब्ध कराए। अस्पताल में बेड्स की संख्या बढ़ी। इस बीच कोरोना की दूसरी लहर में 250 मरीजों की साँसें थम गई। करीब 3000 मरीजों के बगल से मौत निकल गई। 25 से 45 दिन तक अस्पताल में रहने के बाद अपने घर पहुँच गए, मगर अभी भी 90 मरीज अस्पतालों में जिंदगी के लिए जूझ रहे हैं। चौदह हजार पाँच सौ अट्ठासी मरीजों ने दी कोरोना को मात। एक अप्रैल से 6 जून तक कोरोना के चौदह हजार नौ सौ पैंसठ नए मरीज मिले। एक ही परिवार में तीन से चार लोग संक्रमित हो गए। पिचासी फीसद मरीजों में सामान्य लक्षण आए। कोरोना की दूसरी लहर में चौदह हजार पाँच सौ अट्ठासी मरीज ठीक हुए। एक अप्रैल से 6 जून तक कोरोना के नए केस चौदह हजार नौ सौ पैंसठ, कोरोना संक्रमितों की मौत 250 और चौदह हजार पाँच सौ अट्ठासी मरीजों ने कोरोना को दी मात। सी न्यूज़ के लिए विजय बघेल की रिपोर्ट।